Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ kele ki sukhi sabzi की recipe, जो कि हम pressure cooker में बनाएंगे। और आप इसका लुक और टेक्सचर सामने से देखिए, बहुत ही टेम्पटिंग और बहुत ही डिलीशियस लग रही है ना। और यकीन मानिए खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटी और बहुत ही टेस्टी होगी, बहुत ही फ्लेवरफुल होगी, क्योंकि केले के अंदर तक सारे मसालों का फ्लेवर जाएगा, क्योंकि हमने इसे pressure cooker में बनाया और बिल्कुल सूखी सूखी ये सब्ज़ी तैयार होगी और बिल्कुल हमारे कच्चे केले टूटेंगे या बिखरेंगे भी नहीं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है और ऑयल अच्छी तरह गर्म हो जाए तो हाफ टी स्पून पाँच फोरन ऐड कर देंगे। साथ ही ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज, दो हरी मिर्च और एक टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाते हुए लहसुन का कच्चापन चला जाए उतनी देर तक भुनना है। तो ऐसा करने में हमें दो से तीन मिनट लगेंगे। देखिए दो से तीन मिनट इन्हें कवर करते हुए भुना है तो आप देखिए बहुत ही अच्छा लहसुन का कच्चापन चला गया है और प्याज भी बहुत सुनहरा हो चुका है। तो यहीं पर ऐड कर देते हैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर को। साथ ही ऐड करेंगे वन फोर्थ कप मटर, स्वाद अनुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर और हाफ टी स्पून धनिया और ज़ीरे का पाउडर। साथ ही मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून मिक्स मसाला लिया है और इन सारी चीज़ों को आप अच्छी तरह से मिला लें और इन्हें भी कवर करते हुए बिल्कुल लो फ्लेम पर भुने जब तक कि मसालों का कच्चापन ना चला जाए। तो सिर्फ दो से तीन मिनट ही भुनना है और दो से तीन मिनट के बाद आप देखिए बहुत ही अच्छी तरह से टमाटर सॉफ्ट होने शुरू हो चुके हैं। तो एक बार इन्हें अच्छे से मिला लेते हैं और यहीं पर अब ऐड कर देंगे अपने केले को। तो केले को देखिए मैंने इस तरह से मोटे टुकड़ों में कट किया है और इन्हें अच्छी तरह से मिला लें और इन्हें अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बिल्कुल दो चम्मच के जितना पानी, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। ऐसा करने से हमारे जो मसाले हैं वो तले से लगेंगे नहीं और इन्हें एक बार मिला लें और इन्हें कवर कर देंगे हम और बिल्कुल लो फ्लेम पर ढक्कन लगाते हुए प्रेशर कुक करेंगे सिर्फ दो विसल आने तक। दो विसल के बाद प्रेशर खुद रिलीज़ होने दें। देखिए प्रेशर खुद रिलीज़ हो गई हो तो अब इसे निकाल लेते हैं और खोल कर आपको दिखाते हैं। तो देखिए हमारे सारे मसाले अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और केले भी पक चुके हैं और मसालों का फ्लेवर केले के अंदर तक जा चुका है। तो अब फ्लेम को ऑन कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर सारे मसाले के साथ अपने केले को सिर्फ पाँच मिनट के लिए भुनेंगे जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो देखिए ऑयल सेपरेट होनी शुरू हो चुकी है। तो फाइनली ऐड कर देते हैं फ्रेश धनिए को और उसे भी एक बार मिला लेते हैं और मिलाने के बाद एक बार चला लें और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे कवर कर देंगे और सिर्फ एक मिनट के लिए पकने देंगे ताकि अच्छे से फ्लेवर आपस में मिल जाए। और एक मिनट के बाद देखिए बिल्कुल तैयार है हमारी चटपटी मसालेदार सूखी kele ki sabji, जो कि मिनटों में तैयार हो गई है। और हमने इसे pressure cooker में बनाया है जिससे केले बहुत ही सॉफ्ट लगेंगे और खाने में बहुत ही चटपटे लगेंगे, क्योंकि मसालों का फ्लेवर अंदर तक जाएगा और बनाना बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान था। तो अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।